हेलो फ्रेंट्स आज हम बात करने वाले जो हमारे पास मोबाइल फोन में है रियल मी 10 प्रो 5G इसके अंदर जो EDGI लाइट है उसके बारे में हम कर लेते हैं बात तो हेलो फ्रेंट्स फट फट कर लीजिए वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल से जुल जाईए तो आपको क्या करना है आपको आजाना फोन के अंदर फोन के अंदर आने के बाद इसके अंदर जो इसकी जो सेटिंग है सेटिंग के अंदर चले जाना है सेटिंग के अंदर आपको जाने के बाद आपको क्या करना है आपको कर लेना है स्क्रॉल करने के बाद इसमें आपको मिल जाता है wallpaper and style का wallpaper और style पर आपको चले जाना है wallpaper and style पर जाने के बाद आपको simply क्या करना है नीचे आपको option दिखाई दे जाएगा EDGI light का जो EDGI light है इस पर आपको कर देना है click इस पर click करते से ही आपको जो ये EDGI light का option है ये enable हो जाएगा तो जिसा कि आप देख सकते हैं अगर आप EDGI light को enable नहीं करना चाते हैं तो ये non पर click कर रहने दीजिए अगर आप करना चाते हैं तो आपको तीन color variation variant में दीएगा है पहला color जो है वह आपका है blue जब भी आप blue color का इस्तमाल करेंगे तो आप जैसा कि देख सकते हैं आपकी screen पर दिखाई दे रहा है इस तरह कि आपको click कर देना है और इसमें कोई options नहीं दिए गया है notifications के बाकी इसमें आपको ना call का अलग option है ना notification का अलग option है तो ये आपकी जो call और notification है दोनों पर ही work करती है जिसक्कि आप अभी देख सकते हैं फिर आपका जो camera है camera की light जले camera की भी light नहीं जलती है तो ये है आपका जो phone जिसके पर आप EDJ light लगा सकते है realme 10 pro 5G तो hello friends तो आपको वीडियो कैसे लगी हमें comment box में comment करके बताईएगा और ऐसी interesting videos के लिए हमारी चनल से जुड़ जाए वीडियो को कर लिजे like channel को कर लिजे subscribe बाकी मिलते हैं next video में किसी और topic आसा तब तक कि लिए जये भारत भार हुआ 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 है